का टॉपिक है embryo डेवलपमेंट एंड embryology. इसमें हम देखेंगे कि embryo का डेवलपमेंट किस तरीके से होता है आफ्टर फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया के बाद क्या होती है, male gamete and female gamete आपस में फ्यूज होते हैं और जाइगोट का निर्माण करता है और जाइगोट से हमारा embryo या फिर बोल सकते हैं कि सीड जर्मिनेशन के लिए जो इम्पोर्टेंट पार्ट होता है सीड का, ये embryo कहलाती है। इसका डेवलपमेंट किस तरीके से होता है तो इसको हम आने वाले स्लाइड में देखेंगे, जिसमें embryology की क्या होती है। तो इसके कुछ पॉइंट्स होते हैं जिसके अंतर्गत हम लोग स्टडी करेंगे। पहला है introduction, next definition, third types, और टाइप्स के अंतर्गत देखेंगे कि ये किन किन प्लांट्स में होती है। तो embryology की प्रोसेस मुख्य रूप से डाइकॉट प्लांट में और मोनोकॉट प्लांट में देखने को मिलता है। तो इंट्रोडक्शन के बारे में कि जान लेते हैं कि क्या होता है। तो इंट्रोडक्शन में क्या होता है कि जो embryology होती है, embryology या फिर आपके embryo डेवलपमेंट प्रोसेस, वह प्रोसेस होती है कि after fertilization male and female gamete जब मिलते हैं आपस में, जाए फ्यूजन की प्रक्रिया होती है, तब जाइगोट का निर्माण होते हैं। और जाइगोट में डिफरेंट टाइप्स के डिवीजन होने के पश्चात, है ना, डिफरेंट टाइप के डिवीजन कहने का मतलब है उसमें कंटिन्यू डिवीजन होगा, माइटोसिस में माइटोसिस या फिर अदर सेल्स डिवीजन होंगे। और उस डिवीजन के अनुसार डिवीजन के अनुसार जब एक embryo का डेवलपमेंट होगा, किस तरीके से होगा, डेवलपमेंट की प्रक्रिया होगी, वो किस तरीके से स्ट्रक्चर बनाएगा, उसके बारे में बात करेंगे आगे जो हम लोग नेक्स्ट नेक्स्ट स्लाइड में, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन में यही है कि आपके मेल गैमीट फीमेल गैमीट किस तरीके से फ्यूज़ होते हैं और फ्यूज़ होकर किस तरीके से जाइगोट बनाता है और जाइगोट से कैसे डेवलप्ड होकर आपके embryo या प्रो embryo का फॉर्मेशन करती है, तो वो embryo डेवलपमेंट में आएगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है कि embryo डेवलपमेंट की ओवरऑल स्टेजेस है ये, इसको हम लास्ट में अब एक बार समझाएंगे। पहले देख लेते हैं मेन क्या होती है। जो male and female gamete after fertilization होती है, फ्यूजन होता है, तो हमारे एक जाइगोट का निर्माण होता है जो टू एंड डिप्लॉइड स्ट्रक्चर होती है। ये डिप्लॉइड स्ट्रक्चर क्या करती है, पहले ट्रांसफर डिवीजन करती है और दो प्रकार के सेल बनाते हैं। एक जो होता है आपके चलाजल रीजन की ओर होता है, दूसरा होता है माइक्रोपाइलर रीजन की ओर होती है। चलाजल रीजन की ओर होती है उसको हम एपाइकल सेल बोलते हैं, जबकि माइक्रोपाइलर की ओर होती है उसको बेसल सेल बोलते हैं। मुख्य रूप से ये बेसल सेल क्या करती है, बेसल सेल एक कंटिन्यू डिवीजन करते हैं, ट्रांसफर डिवीजन करती है, जिससे लंबी चेन चेन संरचना बनाती है, जो इसमें सिक्स टू एट सेल्स हो सिक्स टू एट सेल्स होती है। ये लंबी चेन जैसी संरचना को हम सस्पेंसर सेल बोलते हैं। इस सस्पेंसर का फॉर्मेशन है ना, सस्पेंसर के फॉर्मेशन में छः से दस तक के सेल्स हो सकती है, जिसमें ऊपर वाले सेल्स को बोलते हैं हम हॉस्टोरियल सेल, जबकि नीचे वाले सेल्स को बोलते हैं हम हाइपोबेसल सेल बोलते हैं। इसके बीच में पूरी जो संरचना रहेगी चेन लाइक होगी, जिसको हम बोलेंगे पूरे को एक साथ सस्पेंसर सेल बोलते हैं। अब जो नीचे होता है हमारा आपका एपाइकल सेल, ये एपाइकल सेल क्या करती है, पहले ट्रांसफर डिवीजन और लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन से ये चार सेल्स स्ट्रक्चर बना लेते हैं, जो कि फोर सेल embryo कहलाती है। ये फोर सेल embryo क्या करती है, लगातार डिवीजन करते हैं और एक मास ऑफ सेल का निर्माण करती है, जिसमें बहुत सारे मेरिस्टेमेटिक सेल्स का एक ग्रुप बना होता है।
अब ये मेरिस्टेमेटिक जो सेल होती है लगातार डिवीज़न होती रहती है, ये डिवाइड होकर पहले चार सेल से चार से आठ सेल में बना लेती है, तो ये क्या बनाती है, का क्या कहलाता है, ऑक्टेट embryo स्ट्रक्चर कहलाती है, जिसमें आठ सेल होते हैं। अगर वहीं फोर सेल होगा तो फोर सेल embryo कहलाएगी इस तरीके से, ठीक है। अब ये कंटिन्यू डिवाइड हो, होती जाती है, मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज बना लेते हैं ये आठों सेल्स, ये और सभी जो आठों सेल रहती है प्रो embryo कहलाती है, जो ऑक्टेट embryo कहते हैं ना। अब ये जो ऑक्टेट embryo होती है इसमें पेरिक्लाइनल और एंटीक्लाइनल डिवीजन होता है। एक बार क्लॉकवाइज डिवीजन होती है इस तरीके से और दूसरी बार एंटी क्लॉकवाइज डिवीजन होता है इस तरीके से। तो क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज डिवीजन होने से दो लेयर की निर्माण होती है, एक आउटसाइड होता है, दूसरा इनसाइड होता है। आउटसाइड होता है वो बनाता है आउटर डर्मेटोजन लेयर, जो वास्तव में प्लांट के सीड का सीड कोट का निर्माण करती है, जबकि अंदर की ओर जो सेल होते हैं ये कहलाता है सेंट्रल मास सेल्स कहलाती है, है ना। अब मेन जो डर्मेटोजन होती है सीड कोट बना लेगा, बाहरी कोट बना लेगी, लेकिन हमारा मेन जो होगा, है ना, मेन जो embryo बनेगा वो सेंट्रल मास सेल से बनती है। ये सेंट्रल मास सेल फिर से लगातार डिवीजन कर बना करती है और प्रो embryo का निर्माण करती है। ये प्रो embryo सीड कोट के अंदर या आउटर डर्मेटोजन के अंदर होती है और एक गोलाकार संरचना के रूप में होती है और क्या बनाता है, ये ग्लोब्यूलर स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन करती है। जैसे ही ये ग्लोब्यूलर स्ट्रक्चर बन जाती है तो इसके सामने के भाग थोड़ा सा अंदर की ओर धंसने लगता है, धंसने लगता है और ये एक हार्ट शेप स्ट्रक्चर बना लेती है। चूँकि ये हार्ट शेप स्ट्रक्चर बनती है इस स्टेज में, इसको हार्ट शेप स्टेज बोलते हैं। चूँकि ये नीचे जो आपको दिखाई दे रहे हैं चेन लाइक स्ट्रक्चर, ये पूरी जो सेल, सेल है चेन लाइक स्ट्रक्चर है, सस्पेंसर, ये दोनों आपस में जुड़े हुए होते हैं, है ना, क्योंकि जो आपके सस्पेंसर का निर्माण बेसल सेल से होती है और हार्ट शेप स्ट्रक्चर या प्रो embryo का फॉर्मेशन आपके एपाइकल सेल्स होते हैं। अब ये जो ऊपर की ओर जो खांच बना रहता है, ये वाले खांच जो होती है ये लगातार अंदर की ओर धंसती जाती है, धंसती जाती है और दो उभारनुमा संरचना का निर्माण होता है, जिसको क्या बोलते हैं हम, कॉटलीडन बोलते हैं, है ना। अब ये जो कॉटलीडन के नीचे भाग, कॉटलीडन के नीचे भाग होती है, इससे प्लीम्यूल का फॉर्मेशन होती है और यही इसी प्लीम्यूल से, है ना, इसी प्लीम्यूल से आगे चलकर आपके सूट सिस्टम का फॉर्मेशन होती है या फिर सॉइल के ऊपर का फॉर्मेशन होते हैं। जबकि हाइपोफाइसिस सेल होती है, जो हाइपोफाइसिस सेल होते हैं नीचे की ओर होता है, ये आपके रेडिकल का फॉर्मेशन करती है जिससे हमारा रूट सिस्टम बनता है। जबकि सस्पेंसर के सबसे दूरस्थ वाले भाग है ना, या दूर स्थित सेल्स होती है, यह होस्टोरिया सेल का काम करती है, जो जर्मिनेशन के समय है ना, जिस सीड जर्मिनेशन के समय सॉइल से वाटर का ऑब्जर्वेशन करता है।
अब ये जो जो संरचना होती है ना, ये जो संरचना होती है इस तरीके से ये पूरा कंप्लीट क्या कहलाता है, प्रो embryo कहलाती है। और ये प्रो embryo किसके अंदर बंद होती है, एक बाहरी कोट के अंदर बंद बंद होता है, जिसको कंप्लीट स्ट्रक्चर को हम सीड बोलते हैं। अब इस जो सीड होती है होस्टोरियल सेल और कॉटलीडन के बीच में एक छोटा सा गैप बन जाता है, ये कहलाता है माइक्रोपाइलर रीजन या फिर माइक्रोपाइल कहलाती है, जिससे ही वाटर क्या करती है, इन साइड जाता है और ये होस्टोरिया के द्वारा गेन कर लिया जाता है। और ये वाटर को ये सस्पेंसर के माध्यम से ये, ये आ, सभी सीड के दोनों कॉटलीडन्स में ट्रांसफ़र कर दिए जाते हैं। इस तरीके से कंप्लीट आपके सीड का डेवलपमेंट हो जाता है, जिसको ओवरऑल स्ट्रक्चर में है ना, ओवरऑल स्ट्रक्चर में इस तरीके से दिखाया गया है। ये इसमें इसमें पूरा स्टेप बाय स्टेप दिखा लिखा दिया हुआ है, जैसे जाइगोट, जाइगोट से कैसे डिवीजन हुआ, कौन कौन से सेल का फॉर्मेशन किया, ठीक इस तरीके से आपके आपके embryo का डेवलपमेंट इन डाइकॉट प्लांट में पूर्ण होता है। धन्यवाद।